Good morning, good morning dear students. कुछ रीजंस के चलते क्लास थोड़ा आज डेढ़ बजे की जगह पहले ही ले रहा हूँ। वैसे जो टाइम है वो आपका यूजुअल वही रहेगा हमेशा की तरह 1:30 पी एम डेली। तो सभी बच्चे ज़रा क्लास को शेयर कर दें और आ जाइए लाइव, देखते हैं आज किसके पास क्या-क्या, कितना नॉलेज है। ठीक है, <clears throat> क्वेश्चन स्टार्ट करते रहेंगे हम। ठीक है, सभी बच्चे लाइव आ जाएं एक बार, क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। सभी बच्चे एक बार लाइव आ जाएं, क्लास को शेयर कर दीजिए ग्रुप में कि लाइव आ चुके हैं हम, ताकि आसानी हो जाए बच्चों को। थोड़ा सा यही है कि आज टाइम थोड़ा चेंज हो गया है, बट it's okay, हो जाता है कभी कभार। चलिए चलिए सभी बच्चे लाइव आ जाएंगे। क्लास अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छे तरीके से आप लोग मेरे ख्याल से जुड़ भी रहे हैं साथ साथ। तो चलिए बच्चों पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। Good morning everyone, good morning. हाँ आज थोड़ा जल्दी हो गया, हाँ थोड़ा जल्दी हो गया, वो थोड़ा असल में मुझे कहीं बाहर जाना है, लेकिन मैंने कहा चलो क्लास तो ले ही लेते हैं आप लोगों की। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि brass gets discoloured in air because of the presence of which of the following gases in air. जो ब्रास होता है वो हवा में खुला रखने पर उसका कलर चेंज हो जाता है। अब आपको बताना है क्यों हो जाता है। चलिए ऑप्शन आपके सामने है, आंसर बताइए क्या होगा। पोल में आंसर दीजिएगा, एज यूजुअल वही चीज रहने वाली है हमेशा की तरह, कुछ भी अलग नहीं होने वाला है। ठीक है, पोल में आंसर दीजिएगा। ब्रास को अगर हम खुला में रख दें तो क्या होता है, उसका कलर चेंज हो जाता है धीरे धीरे। तो हवा में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से ऐसा होता है, क्वेश्चन ये पूछा गया है। चलिए आंसर करें। देखिए बहुत अच्छे क्वेश्चन है आज, ठीक है। हाँ उत्कर्ष, पोल में आंसर करो डियर, पोल में आंसर करेंगे सभी बच्चे, जैसे कि एज यूजुअल हम करते हैं, क्योंकि पोल में आंसर करने से आपको पता चल जाता है कि जितने बच्चे यहाँ पर हैं उनमें कितने बच्चे जो है सुटेबली पढ़ रहे हैं कोर्स को। चलिए चलिए शाबाश। कौन सी एयर, कौन सा एयर कंपोनेंट है जो कि ब्रास को डिसकलर कर देता है, ब्रास को डिसकलर कर देता है। चलिए आंसर देंगे। हाँ देखिए एयर में पाया जाता है बच्चों हाइड्रोजन। एयर में क्या पाया जाता है आपका, एयर में पाया जाता है हाइड्रोजन सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड। अब ये हाइड्रोजन सल्फाइड जो है ब्रास में प्रेजेंट कॉपर के साथ रिएक्शन करता है तो बनाता है बच्चों कॉपर सल्फाइड। जब ये ठीक है कॉपर सल्फाइड मतलब ये रिएक्शन करता है किसके साथ, कॉपर के साथ, तो बनता है कॉपर सल्फाइड। ठीक है, पहली चीज ये बनती है। दूसरी चीज बनती है हाइड्रोजन सल्फाइड। दूसरी चीज क्या बनती है, हाइड्रो सॉरी दूसरी चीज आपकी, उसको मैं यहाँ नहीं बता रहा हूं, ठीक है, आप सिर्फ इतना समझिए कि कॉपर सल्फाइड बनेगा। अब कॉपर सल्फाइड जो बनेगा ये होता है ब्लैक कलर का। किस कलर का? ब्लैक। यही वजह है कि काले रंग के हो जाते हैं ब्रास के बर्तन या फिर ऑर्नामेंट्स जो होते हैं घरों में रखे होते हैं। तो इसका सही आंसर होगा बी, हाइड्रोजन सल्फाइड। कितने बच्चों ने सही आंसर दिया है? 83%। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Chlorophyll is a natural naturally occurring compound in which central metal is. Chlorophyll naturally मिलता है हमको, ठीक है, पिगमेंट है जो कि पाया जाता है ग्रीन प्लांट्स में और कुछ माइक्रोबैक्टीरियाज, ठीक है, जैसे आपके काइनोबैक्टीरियाज होते हैं उसमें पाया जाता है। क्या काम होता है ये? फोटोसिंथेसिस में करता है आपका, ठीक है, अपना काम करता है। इस जो प्लांट्स होते हैं या कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो कि अपना फूड खुद बनाते हैं, तो वहां पर ये बहुत काम आता है क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल में एक्चुअली मेटल कौन सा होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया है क्वेश्चन बच्चों। चलिए आंसर देंगे, आंसर दें बच्चों। क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिए जरा जल्दी से, क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, सभी बच्चे लाइव रहेंगे। चलिए शाबाश, तो बी आंसर दिख रहा है मुझे, और भी बच्चे आंसर करें, और भी बच्चे आंसर करें। मैग्नीशियम आंसर आ रहा है अभी तक दो बच्चों का, ठीक है, अभी तक दो बच्चों का मैग्नीशियम आंसर आ रहा है, विच इज एब्सोल्युटली करेक्ट, ये बिल्कुल सही है मैग्नीशियम। देखिए क्लोरोफिल में पाया जाता है मैग्नीशियम, ठीक है, तो अगर बेस मेटल कोई पूछता है आपसे क्लोरोफिल में कौन सा होता है, तो मैग्नीशियम होता है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। ये आपका ग्रीन प्लांट में पाया जाता है, कुछ काइनोबैक्टीरियाज होते हैं उनमें पाया जाता है, ठीक है। चलिए चलिए, पोल आप करना नहीं चाहते, चलिए खैर कोई बात नहीं, पोल किया करें। मैग्नीशियम अर्जुन, बिल्कुल बिल्कुल सही है आंसर, ठीक है ठीक है। तो क्लोरोफिल में कौन सा मेटल होगा आपको याद रखना है मैग्नीशियम। और ये क्वेश्चन तीन बार आरआरबी में पूछा गया है, कैन यू बिलीव इट, तीन बार। अब अगर आपको इसकी रीजनिंग नहीं भी पता है, आपको सिर्फ आंसर पता है, दैट इज गुड ना, आप वहां पर टिक कर दें, आपका जो है वहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल आ जाए, यही चाहिए होता और कुछ नहीं। अगला question, which of the following metals form an amalgam with other metal. वो कौन सी मेटल है जो कि दूसरी मेटल के साथ रिएक्शन करके एमलगम्स बनाती है, अमलगम बनाती है। चलिए आंसर करेंगे इसका। क्लास को शेयर करिए बच्चों, क्लास को शेयर करिए। वैसे भी घर पे अगर कुछ नहीं है तो मेरे ख्याल से इस क्लास को देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इस क्लास में हम वो क्वेश्चंस करा रहे हैं जो कई बार पूछे गए हैं रेलवे में और हमेशा आते रहेंगे। कमाल की बात यह है, कौन सा मेटल ऐसा है जो दूसरे मेटल के साथ रिएक्शन करके एमलगम्स बनाता है? ये क्वेश्चन भी तीन बार पूछा गया है। अब आप कहेंगे कि सर इतना जो है इतने आसान क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप, उसका रीजन यह है बच्चों, ये क्वेश्चन कई बार आए हैं। अब जब कई बार आए हैं तो इनको बार बार हमें रिपीट करना पड़ेगा। यही समझदारी है कि आए हुए क्वेश्चन को भी कई बार पढ़िए आप, ठीक है। तो मर्क्यूरी जब किसी और मेटल के साथ रिएक्शन करती है तो बच्चों क्या बनाती है, वो एमलगम बनाती है। याद रखना, इसका आंसर होगा बी मर्क्यूरी, ठीक है। लगभग सभी बच्चों का है, हाँ।
ठीक है, हाँ सभी बच्चे का आंसर सही है, B is the correct answer, mercury इसका आंसर होता है। लेकिन याद रखना बच्चों, एक तो याद रखना आयरन एफ ई, ये इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। एक होता है प्लेटिनम, ठीक है, आयरन, प्लेटिनम और इसके अलावा tungsten and tantalum, tungsten and tantalum, ये वो चार मेटल ऐसी हैं जो कि एमलगम नहीं बनाती, याद रखना, नो एमलगम। ये चीज इंपॉर्टेंट है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन मुश्किल आएगा तो कुछ इस टाइप का आएगा, क्वेश्चन जब मुश्किल आना होगा ना तो वो इस टाइप का आएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the unit of measuring the amplitude of sound? Sound के एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम को मापने के लिए, आयाम को मापने के लिए कौन सी यूनिट आप इस्तेमाल करेंगे? चलिए बताइए, कौन सी यूनिट आप इस्तेमाल करेंगे बच्चों? चलिए बताइए, शाबाश, आंसर करें बच्चों, आंसर करें। अच्छा एक क्वेश्चन और बताना कि दांतों को जब आप फिल करते हैं ना, जिसे हम कहते हैं tooth filling, tooth filling, tooth filling में भी हम एमलगम का इस्तेमाल करते हैं। टूथ फिलिंग जब दांत में होल हो जाता है, कैविटी बन जाती है, तो उसे डॉक्टर फिल करते हैं, तो टूथ फिलिंग करते हैं। अब ये टूथ फिलिंग जो होती है बच्चों, ये कौन से एमलगम से की जाती है, ये भी आप मुझे बताइएगा जरूर, ठीक है, चाहे कमेंट बॉक्स में ही बताइएगा। हाँ, एम्पलीट्यूड, साउंड का एम्पलीट्यूड, साउंड की उसको नापने के लिए, एम्पलीट्यूड को नापने के लिए कौन सा यूनिट आप इस्तेमाल करते हैं? ए ऑप्शन पर आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है बच्चों, इसका आंसर होगा डेसिबल। डेसिबल आपने देखा भी होगा, ऐसे लिखा रहता है D B, D B, decibel. Decibel जो होता है बच्चों, that is the unit of magnitude of amplitude of sound. वो साउंड के आयाम का क्या है बच्चों, की आवाज कितनी ज्यादा है, कितनी कम है। नॉइस पॉल्यूशन को जब मेजर करते हैं उसे भी डेसिबल में करते हैं, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। टूथ फिलिंग में कौन सा एमलगम आप यूज करते हैं, कौन सा एमलगम आप यूज करते हैं, आपको ये बताना होगा। सर्च कीजिएगा और बताइएगा मुझे, चाहे तो यहीं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप लोग, कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं आप, हाँ कमेंट बॉक्स में भी बताते रहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है? Reading of a barometer going down is an indication of. जब बैरोमीटर जो कि एटमॉस्फेयर के प्रेशर को मेजर करता है उसकी रीडिंग बहुत नीचे चली जाती है तो किस चीज का इंडिकेशन होता है? कॉपर नहीं डियर उत्कर्ष, कॉपर नहीं है, कॉपर नहीं है, ठीक है।
हाँ, रीडिंग ऑफ बैरोमीटर, बैरोमीटर की जो रीडिंग होती है वो अ-, वो नीचे चली जाती है किसके केस में? बर्फ गिरने के समय, तूफान आने के समय, इंटेंस हीट के समय या रेनफॉल के समय। ठीक है, ती-, दो बार ये क्वेश्चन आरआरबी में आया है, टू टाइम्स। ठीक है, दो बार ये क्वेश्चन आरआरबी में आया। देखिए कितने आसान क्वेश्चन है और बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो हमें भी इन्हें बार बार रिपीट करना होगा। यकीन करिए 15 से 20% क्वेश्चन आरआरबी के किसी भी एग्जाम में रिपीट होते हैं और वो, वो क्वेश्चन रिपीट होता है जो पिछले कई सालों से रिपीट होते आ रहे हैं। तो क्यों ना इन क्वेश्चन को तो बिल्कुल सटीक कर लिया ही जाए। चलिए, हाँ जतिन का आंसर ठीक है, सिल्वर एंड गोल्ड। याद रखना बच्चों, सिल्वर एंड गोल्ड के अमलगम जो है वो यूज किए जाते हैं दांतों की फिलिंग के लिए। Very good, very good Jatin. आपने सिल्वर बताया लेकिन गोल्ड मैंने एक्स्ट्रा बताया। अब देखिए एक क्वेश्चन पे दो क्वेश्चन आपके सॉल्व हो गए। चलिए बताइए क्या होगा बच्चों। चलिए चलिए बहुत बढ़िया भाई, आंसर दें। बी पर आंसर सबसे ज्यादा है, बिल्कुल सही बच्चों। स्टॉर्म, जब तूफान आता है तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर अचानक से गिर जाता है, और ऐसे नहीं गिरता कि धीरे धीरे, अचानक गिर जाता है। बैरोमीटर की रीडिंग अचानक बहुत नीचे पहुँच जाती है। ये पहचान होती है कि तूफान आने वाला है, ये पहचान होती है बच्चों की तूफान आने वाला है। Very good Utkarsh, very good. Next question, one fathom is equal to, एक फैदम किसके बराबर होता है? सबसे पहली बात तो यह है कि फैदम होता क्या है, फैदम होता क्या है? देखो बच्चों, फैदम है यूनिट, ये यूनिट यूज करती हैं अक्सर शिप्स। कौन सी शिप्स? ठीक है, जो बड़े बड़ी शिप होती हैं, ये पानी की गहराई को मेजर करने के लिए, पानी की गहराई को मेजर करने के लिए बच्चों यूज किया जाता है अक्सर फैदम। मीटर में भी करते हैं लेकिन फैदम उनकी अपनी एक यूनिट है। तो actually it is all about depth, सिर्फ पानी के लिए नहीं, किसी भी डेप्थ को मेजर करने के लिए आप यूज कर सकते हैं फैदम। एक क्वेश्चन तो यही है। दूसरा क्वेश्चन क्या आता है यहां पर कि एक फैदम किसके बराबर होता है? 6 फीट, 6 मीटर, 60 फीट या 100 सेंटीमीटर या 100 सेंटीमीटर। चलिए मैं आपको बताता हूं कि वन फैदम जो होता है बच्चों, वन फैदम वो इक्वल होता है one point eight two, one point eight two metre, eight two metre के आसपास होता है। ये मीटर में मैंने बता दिया। अब आप मुझे इनमें से कौन सा आंसर देंगे? अब चलिए आंसर दीजिए। It's okay, actually we are talking about the, uh, depression in the barometer reading, reading actually. Okay dear, हाँ Garen, actually we are talking about the depression in the reading of barometer, okay, which occur only at the time of storm. Snow जब फॉल होगा there will be no depression, ठीक है। और इसके अलावा अगर कोई अर्थक्वेक है, ठीक है, जैसे इंटेंस हीट है, रेनफॉल है, there is no change in the barometer. If there is a change very very slightly which can be neglected, but in case of storm it is significantly dropped, okay, significantly.
Okay, tell me the answer. हाँ देखिए यहां पर मुझे थोड़ा सा बच्चों में कंफ्यूजन लग रहा है। Some are saying A 6 feet, some are saying 100 centimeter. Okay, okay. The correct answer will be, the correct answer will be 6 feet. 6 feet is the correct answer, dear student. 1 fathom equals to 6 feet, which is approximately 1.83 meter. Approximately equals to 1.83 meter. Very good question it is. इस तरह के क्वेश्चन बार-बार रिपीट हैं, always repeated in the, uh, railway exam actually. Okay, in the railway exam. Okay, next question पढ़िए और आंसर दीजिए क्या होगा। Which of the following is used as moderator in nuclear reactor? Moderator Hindi में इसे क्या कहते हैं बच्चों? मंदक। हिंदी में इसे मंदक कहते हैं। मंदक का काम कौन करता है? नाभिकीय संयंत्र में मॉडरेटर का काम कौन करेगा? In the nuclear reactor, which one is the moderator? Thorium, graphite, radium या ordinary water? Okay, answer me, answer the question, answer the question, answer the question. Okay, you know the fuel, आपको पता है फ्यूल न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन सा यूज करते हैं? U two thirty five, uranium two thirty five. अब इसकी रॉड होती है, अब इसकी रॉड को किसी और चीज के हॉलो केस में डाला जाता है, जिससे कि वो जो आउटर केस है हॉलो खोखला, वो आपका मॉडरेटर का काम करता है। देखिए कितने बच्चे सही आंसर देंगे। सभी बच्चे, सभी बच्चे लाइव, हाँ सभी बच्चे लाइव आई। क्लास को बेटा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। हाँ बी, बी ज्यादा आंसर आ रहा है, which is correct absolutely. Graphite is the correct answer. Graphite बिल्कुल सही आंसर है। एक मंदक का काम करता है बच्चों, ठीक है, मंदक का काम करता है, ठीक है। अब याद रखना कि इसमें हम सॉलिड ग्रेफाइट यूज करते हैं, सॉलिड ग्रेफाइट हम यूज करते हैं। हेवी वाटर भी यूज होता है, लेकिन हेवी वाटर बहुत कम रिएक्टर में यूज होता है। हेवी वाटर मतलब डी टू ओ, ये भी आपका मॉडरेटर का काम करता है, लेकिन ये कम यूज होता है, ज्यादा यूज होता है ग्रेफाइट। ओके, हाँ ज्यादा ग्रेफाइट यूज होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। In atomic explosion, there is atomic explosion, कोई एटॉमिक एक्सप्लोजन हुआ, मान लीजिए एटॉमिक बम फटा, ओके, एटॉमिक बम फटा, enormous energy is released which is due to, बहुत सारी एनर्जी निकलती है, उसका रीजन क्या है? कन्वर्जन केमिकल एनर्जी का हीट एनर्जी में, यानी कि जो केमिकल एनर्जी होती है वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है इस, इस दौरान, या मैकेनिकल एनर्जी न्यूक्लियर एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, या मास एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, या फिर न्यूट्रॉन्स जो हैं प्रोटॉन में कन्वर्ट हो जाते हैं। चलिए आंसर दीजिए। Cadmium is also mentioned in some book, is it correct sir? Cadmium, या cadmium actually it is, uh, it is a kind of absorb which can absorb the neutron, तो कैडमियम भी हो सकता है, no problem with that. Okay, cadmium is also used to absorb the neutrons which are coming out of the reaction. Okay, तो वो भी पॉसिबल है। हाँ, ओके करें।
Okay okay, tell me the answer of this atomic explosion. There is atomic, कोई एटम बम फटा, फैट बॉय गिराया गया बच्चों जापान पर, तो क्या हुआ, किस चीज का कन्वर्जन हुआ, किस चीज का रूपांतरण हुआ कि आपकी एनर्जी बनी। हाँ, ए, ए forty three, forty three answer percent बच्चों का आंसर ये है, 43% बच्चों का आंसर ए है, बी नहीं है कोई, सी और डी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। देखो बच्चों, एटॉमिक एक्सप्लोजन के लिए आइंस्टीन की equation E equals to M C square का यूज किया गया था। आइंस्टीन ने बताया था कि एम और ई दोनों कन्वर्टिबल हैं इनटू ईच अदर, मास को एनर्जी में, एनर्जी को मास में कन्वर्ट किया जा सकता है। ओके, और मास को जब एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं तो बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है, बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो यहां पर सही आंसर होगा conversion of mass into energy. Very good. ये जो 29% सी ऑप्शन वाले हैं, बहुत ही अच्छा आंसर दिया आपने। ये तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है। न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ना जरूरी है रेलवे के लिए। मैंने देखा है हर साल एक, कम से कम एक, अदरवाइज मैक्सिमम 3 क्वेश्चन तक भी पूछे गए हैं। तो न्यूक्लियर फिजिक्स में न्यूक्लियर प्लांट पढ़ना है आपको, पावर प्लांट क्या होता है, एटम बम की reactions, nuclear fission, nuclear fission, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो C is the correct answer, C is the correct answer. Okay, चलिए कंफ्यूजन हुआ लेकिन सही आंसर पता चला आपको। Next question, next question, isotopes are separated by, अगर आइसोटोप को सेपरेट करना होता है तो कौन सा प्रोसेस किया जाता है? आइसोटोप, चलिए आंसर दें बच्चों, आंसर देंगे। आइसोटोप्स पता है ना, आइसोटोप्स जो वो एलिमेंट्स जिनके एटॉमिक नंबर सेम होते हैं, ठीक है, उन्हें आइसोटोप्स कहते हैं, उन्हें आइसोटोप्स कहते हैं। चलिए आंसर करें बच्चों, पोल में आंसर करेंगे, पोल में आंसर करें डियर स्टूडेंट। आइसोटोप्स को कैसे सेपरेट किया जा सकता है? देखिए होंगे तो वो उसी मटेरियल में ना, कार्बन के आइसोटोप्स हैं या फिर आपके प्लूटोनियम के हैं या थोरियम के हैं, ये सब एक ही जगह होते हैं। इन्हें एनरिच करना पड़ता है, प्रोसेस करना पड़ता है ताकि इन्हें अलग किया जा सके, ताकि इन्हें अलग किया जा सके, ठीक है। तो अब सवाल उठता है किस प्रोसेस से अलग करते हैं? क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टल बनाकर जैसे हम नमक करते हैं। सब्लिमेशन, सब्लिमेशन आपको पता है किसे कहते हैं बच्चों, सीधा सॉलिड से वेपर। डिस्टिलेशन छानना, फिल्ट्रेशन ये भी छानना। तो दो तीन ये आपके सामने चार प्रोसेस लिखे हैं। देखिए बच्चों, आइसोटोप्स को कई तरीके से अलग किया जा सकता है। यहां पर हमारा आंसर डिस्टिलेशन है, यहां पर हमारा आंसर सी डिस्टिलेशन है। Mind it, very important question, ठीक है, ओके। अब इसके अलावा डिफ्यूजन नाम का एक प्रोसेस होता है, डिफ्यूजन, उसको भी हम यूज कर सकते हैं। डिफ्यूजन, डिफ्यूजन मैं आपको बता चुका हूं कि कंसंट्रेशन डिफरेंस की वजह से मूवमेंट ऑफ मैटर, जब सांद्रता में अंतर होता है तो मैटर यानी कि तत्व का इधर से उधर चलन होता है, इसे कहते हैं। इसके अलावा हम सेंट्रीफ्यूजेशन भी यूज कर सकते हैं।
सेंट्रीफ्यूगेशन, ये प्रोसेस भी यूज किया जाता है, इसको भी यूज किया जा सकता है। तो तीन प्रोसेस तो मैंने ही आपको बता दिया, हम तीनों में से जो भी आंसर में मिलेगा आपको बताना होगा सही आंसर। और भी प्रोसेस है, इलेक्ट्रोलिसिस भी है, अगर चाहें तो वो भी लिख लीजिए, इलेक्ट्रोलिसिस ये भी यूज होता है, इलेक्ट्रोलिसिस। ये सारे प्रोसेस जो है आइसोटोप्स को अलग करने के काम में आते हैं। चलिए बहुत बढ़िया भाई, अच्छे क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और आज जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब रेलवे में दो, कम से कम दो बार पूछे गए हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, विच इज या are the important raw material या materials required in cement industry. Cement industry के लिए कौन सा या कौन से रॉ मटेरियल की तरह यूज किए जाते हैं? ओके ओके, हाँ उत्कर्ष करेक्ट आंसर था डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए अब कि इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल कौन से हैं, रॉ मटेरियल कौन से हैं बच्चों सीमेंट इंडस्ट्री में, रॉ मटेरियल। हाँ चलिए चलिए शाबाश, हाँ पोल में आंसर करें बच्चों, फटाफट आंसर करें जरा झटपट से कि रॉ मटेरियल जो है सीमेंट इंडस्ट्री में कौन से यूज होते हैं, कौन से यूज है, gypsum and clay, clay, limestone and clay या लाइमस्टोन। देखिए भाई कितने बच्चे आंसर देंगे इसका। ओके ओके, ए पर ज्यादा बच्चे जा रहे हैं, ए पर ज्यादा बच्चे जा रहे हैं। ओके, सी और ए में हो गया है भैया अब वो, ठीक है टाई, और अब ये सी आगे, ठीक है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बिल्कुल सही जा रहे हो बच्चों आप। Limestone, limestone and clay, calcium oxide और चिकनी मिट्टी, ये दो चीजें यूज होती हैं सीमेंट इंडस्ट्री में, ये दो चीजें यूज होती हैं, बिल्कुल सही आंसर है, very good dear, very good very good. Okay हाँ, तो सीमेंट इंडस्ट्री में लाइमस्टोन एंड क्ले आपका क्या होगा बच्चों, वो रॉ मटेरियल की तरह यूज होता है, चूना पत्थर और चिकनी मिट्टी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, सीमेंट इंडस्ट्री पे भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है रेलवे में। Which type of fire extinguisher is used for petroleum fire? चलिए पेट्रोलियम की फायर को, हाँ सब इंपॉर्टेंट है डियर, <clears throat> आज बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चल रहे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जिसे कहते हैं। फायर एक्सटिंग्विशर जो पेट्रोलियम की आग, यानी कि अगर किसी फॉसिल फ्यूल जैसे कि पेट्रोल डीजल इनकी आग लग जाती है तो उसे बुझाने के लिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर यूज किया जाता है, अग्निशमन यंत्र इस्तेमाल किया जाता है, powder type, liquid type, soda acid type या फोम टाइप, या फोम टाइप। चलिए आंसर देंगे, देखिए कितने बच्चे सही आंसर देंगे। चलिए चलिए आंसर दें बच्चों, कितने आंसर बच्चे आंसर देंगे।
देखिए काम होता है यहां पर, जरूरी होता है किसी तरह से ऑक्सीजन की सप्लाई रोकना। जब पेट्रोल या डीजल की आग लगती है तो कोशिश ये करनी चाहिए कि किस तरीके से आप उसे वहां तक ऑक्सीजन पहुंचने से रोकना जरूरी है। That is important actually. Okay, अब आपको यह भी याद रखना है बच्चों कि ऑक्सीजन को सेपरेट करने के लिए पेट्रोलियम से आपको एक फेस चाहिए बीच में, ऑक्सीजन और पेट्रोल के बीच में, जिससे कि ऑक्सीजन अटैक ना कर पाए किस पर, पेट्रोल पर, तो आग बुझती है, तो आग बुझती है। बेटा सभी बच्चे पोल में आंसर करें डियर, ताकि आपको पता चले सही आंसर क्या है। अब देखिए बच्चों इसके दो आंसर हैं यहां पर, लेकिन सही आंसर फोम टाइप है, पाउडर टाइप से भी बुझ जाती है। इवन आपने देखा भी होगा जो रेत होता है ना, रेत अगर वो भी डाल दो तो भी बुझ जाएगा, लेकिन रेत के पार्टिकल्स के बीच में पोर्स होते हैं। पाउडर जो होता है ना, उनके पार्टिकल जो होते हैं उनके बीच में वॉइड्स होते हैं, वॉइड्स, ये वाले वॉइड्स जिसे मैं डार्क कर रहा हूं, तो इनमें से भी हवा जाती रहती है, तो थोड़ा टाइम लेती है बुझने में। लेकिन फोम जो होता है एक ऐसा झिल्ली जैसा बना देता है किसकी तरफ, पेट्रोलियम का जो प्रोडक्ट होते हैं उनकी तरफ, कि ऑक्सीजन का वहां तक पहुंचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। तो सही आंसर इसका फोम टाइप है। That is a perfect answer actually. हाँ, ज्यादातर बच्चों ने डी डी दिया है, वेरी गुड। ए में भी कंफ्यूजन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, यानी कि ये पाउडर टाइप भी यूज होता है और फोम टाइप भी, याद रखना मेरे बच्चों। लेकिन पाउडर में मैंने आपको बताया कि क्या होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, पोर्स होते हैं, तो इस वजह से वहां तक पहुंचने के चांसेस फिर भी बने रहते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन यहां पर हम करेंगे। Okay, which of the following is commonly called polyamide. जो पॉलीअमाइड्स होते हैं, पॉलीअमाइड जो है इनमें से किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है पॉलीअमाइड? चलिए आंसर कीजिए, देखिए कितने बच्चे आंसर देंगे, कितने बच्चे यहां पर आंसर देंगे। चलिए पॉलीअमाइड, पॉलीअमाइड जाहिर सी बात है वो होंगे जिसमें CO ग्रुप और NH3 ग्रुप हो गई होगा, यानी कि जब CO ग्रुप और NH3 ग्रुप जुड़े होते हैं किसके साथ, किसी एलिमेंट के, तो उसे अमाइड कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं बच्चों, अमाइड कहते हैं, अमाइड। तो यहां पर पॉलीअमाइड यानी कि कई अमाइड्स है, पॉली मतलब मैनी, कई अमाइड्स होते हैं जो जुड़े रहते हैं। बताइए बच्चों, टेरिलीन, नाइलॉन, रेयॉन या ऑर्लॉन। चलिए ये सब क्या है बच्चों, सिंथेटिक फाइबर हैं, याद रखना बच्चों। हाँ आंसर करें बच्चों, क्या होगा आंसर करें डियर, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ देखिए इसका सही आंसर होगा बच्चों नायलॉन। नायलॉन कितने बच्चों ने दिया answer? B answer, very good very good, ज्यादातर बच्चों का आंसर सही चल रहा है, वेरी गुड डियर, बहुत अच्छे। B is the correct answer, बिल्कुल सही, बी बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, nylon. Nylon is the answer. Actually इसे ऐसे लिखते हैं नायलॉन तो लिखते ही लिखते हैं, कहीं कहीं आप इसे सिक्स कॉमा सिक्स भी लिखा देखेंगे। इसकी कहानी फिर बताऊंगा ये सिक्स कॉमा सिक्स क्या होता है, बट इसे भी आप लिखा देखेंगे।
ठीक है, अब कभी कभार यह भी पूछा जाता है कि नायलॉन को बनाने में किस एसिड की मदद ली जाती है, यह भी बता देता हूं आपको। एडिपिक एसिड होता है बच्चों जिसकी मदद ली जाती है नायलॉन को बनाने में, एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड होता है बच्चों जिसमें मदद ली जाती है। बिल्कुल सही आंसर है, शाबाश। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Detergent used for cleaning clothes and utensils contain. चलिए, डिटर्जेंट जिससे कि आप बर्तन धोते हैं उसमें क्या पाया जाता है, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है। क्लोथ और यूटेंसिल्स, बर्तन और कपड़े धोते हैं तो उसमें कॉमनली क्या पाया जाता है? कॉमनली बाइकार्बोनेट, हाँ, बिस्मुथेट या सल्फोनेट्स या नाइट्रेट्स। चलिए बताइए, चलिए चलिए आंसर करेंगे बच्चों, क्या होगा इसका? बताइए बच्चों, बताइए क्या होगा इसका आंसर। वो डिटर्जेंट जिससे आप बर्तन धोते हैं या कपड़े धोते हैं तो उनमें कॉमनली एक ऐसा एलिमेंट है जो होता ही होता है, जो होता ही होता है, तो बताइए क्या होता है वो? चलिए शाबाश, आंसर करें बच्चों, आंसर करेंगे बच्चों, हाँ ठीक है। देखिए याद रखना एल्काइल बेंजीन पाया जाता है हर हालत में, एल्काइल बेंजीन ये एक आपका बेस है, ये जरूर पाया जाता है। और इसे क्या कहते हैं बच्चों? 71% कह रहे हैं बाइकार्बोनेट। देखो यही तो है बच्चों, यही तो हो गया। अर्जुन उत्कर्ष, हाँ वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। अब ध्यान से सुनना, देखो वो डिटर्जेंट जो क्लोथ्स और यूटेंसिल्स, अब आप खुद सोचिए ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना, आप ठीक है कर देते हैं हम घरों में ये काम कि हम रिन से बर्तन भी धो देते हैं और कपड़े भी धो देते हैं, लेकिन रिन की और विम की, रिन एक साबुन होता है कपड़े धोने का, एक होता है विम जिससे आप बर्तन धोते हैं, इन दोनों में एक ही चीज कॉमन होती है, बाकी चीज कॉमन नहीं होती। वो साफ तो हो ही जाएगा no doubt because of surface tension, but problem क्या होती है कि इन दोनों को यूज नहीं कर सकते एक दूसरे की जगह पर। आप विम से कपड़ा नहीं धो सकते, आप रिन से बर्तन नहीं धोना चाहिए, ओके। अब होता क्या है बच्चों, इन दोनों में पाया जाता है सल्फोनेट। किसका सल्फोनेट बच्चों? एल्किल बेंजीन का, मैंने आपको बताया। एल्किल बेंजीन जो होते हैं इनके पाए जाते हैं सल्फोनेट्स, सल्फोनेट्स उत्कर्ष, हाँ बाइकिंग सोडा, बाइकार्बोनेट। बाइकार्बोनेट बेटा आपको पता है कौन से कौन से उसमें पाया जाएगा, कौन से डिटर्जेंट में पाया जाएगा, क्लोथ वाले में या फिर बर्तन वाले में? ये भी तो देखिए ना आप, इन दोनों में फर्क कुछ तो होगा ना। वो यही फर्क है कि सल्फोनेट तो एक कॉमन चीज है जो इनमें पाई जाती है, और वो भी एल्काइल बेंजीन नाम की सल्फोनेट, ठीक है। बाकी इनमें अलग अलग एलिमेंट होते हैं, अलग अलग एलिमेंट होते हैं डियर, याद रखिएगा।
हाँ, सल्फोनेट्स पाए जाते हैं, ठीक है। सल्फोनेट का काम क्या होता है बच्चों? सल्फोनेट का क्या काम होता है? सर्फेक्टेंट्स होते हैं, सर्फेक्टेंट्स अच्छे से भीग जाए आपका बर्तन कपड़ा, इसलिए आप यूज करते हैं सर्फेक्टेंट, याद रखना, सर्फेक्टेंट्स, ठीक है। इन क्वेश्चन को याद करने की कोशिश कीजिए ताकि एग्जाम टाइम में आपको यह ना लगे कि हमने कुछ नहीं पढ़ा है, क्योंकि मैं आपको बता दूं 80% बच्चे जिनका एग्जाम निकलता है वो सिर्फ एमसीक्यू बेस्ड ही निकल जाता है, याद रखना ये बात मेरी, ठीक है। अक्सर हम इस चीज को बहुत ही नेग्लेक्ट करते हैं। Next question, the gas usually filled in electric bulb is, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इलेक्ट्रिक बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? कौन सी गैस भरी जाती है? चलिए आंसर दीजिए, आंसर करेंगे बच्चों इसे। इलेक्ट्रिक बल्ब में कौन सी गैस जनरली भरी जाती है? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ऑक्सीजन। चलिए आंसर करें, आंसर करें। पोल आ गया आप लोगों के सामने, पोल में आंसर कीजिए बच्चों। देखिए कितने बच्चे आंसर सही करेंगे, शाबाश। The gas usually filled in the electric bulb is nitrogen, hydrogen, carbon dioxide या फिर ऑक्सीजन, या फिर ऑक्सीजन। चलिए शाबाश शाबाश, आंसर करें, आंसर करो डियर। देखिए क्या होगा, ए, ए पे ज्यादा आंसर आ रहा है, ए पे ज्यादा आंसर आ रहा है भाई, ओके ठीक है। देखिए कोई भी इनर्ट गैस चलेगी, इनर्ट, या तो इनर्ट गैस कहिए या फिर नोबल गैस कहिए, नोबल, नोबल गैस भी कह सकते हैं बच्चों। इनर्ट गैस मतलब इनएक्टिव गैस, नोबल गैस मतलब इनएक्टिव गैस, जैसे कि आपका आर्गन, ठीक है, आर्गन हो गया, हीलियम हो गया, ठीक है, नियॉन हो गया, ठीक है, जिनॉन हो गया, क्रिप्टॉन हो गया, ठीक है। इसी तरीके से एक होती है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन भी is a kind of inert gas या शील्ड गैस भी कहते हैं इसे, ओके। तो यहां पर nitrogen is the correct answer. ये सारी गैसेस एक्चुअली महँगी है, नाइट्रोजन इज कंपेरेटिवली सस्ती, ठीक है। मेनली आर्गन यूज होती है या आपकी हीलियम यूज होती है, हीलियम भी नहीं करते, आर्गन ज्यादा यूज करते हैं, लेकिन यहां पर आंसर इसका नाइट्रोजन देना होगा, क्योंकि nitrogen is also kind of inert gas. ये भी जो है एक टाइप की इनर्ट गैस होती है। इसका काम होता है टंगस्टन फिलामेंट की रक्षा करना, उसको ऑक्सीडेशन से बचाना, बस, और कोई काम नहीं होता इसका, ओके ठीक है। तो इसका सही आंसर यहां पे नाइट्रोजन देंगे। अब इनमें से तो कोई ऑप्शन है नहीं ना, अगर इनमें ऑप्शन होता तो आप हीलियम या आर्गन में से कोई चूज कर लेते, लेकिन ये महँगी है, तो बल्ब आपका आता है दस रुपए का, तो समझ रहे हैं ना आप कहां क्या फर्क पड़ता है, तो ये फर्क पड़ता है, ओके। चलिए खैर अगला क्वेश्चन देखते हैं अब।
अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। Quartz crystal normally used in quartz clock is chemically. Quartz crystal जो होता है एक्चुअली वो होता क्या है, वो होता क्या है एक्चुअली ये बताइए। चलिए बताइए, क्वार्ट्ज क्रिस्टल एक्चुअल में होता क्या है, उसको केमिकली अगर आपसे पूछा जाए होता क्या है, silicon dioxide, germanium oxide, mixture of germanium oxide and silicon dioxide, या फिर सोडियम सिलिकेट। चलिए आंसर दें बच्चों, क्या होगा इसका, शाबाश। हाँ आंसर करेंगे बच्चों, क्या होगा। क्वार्ट्ज क्रिस्टल जो होता है नॉर्मली वो किसमें यूज होता है बच्चों, क्वार्ट्ज जो क्वार्ट्ज क्लॉक में यूज होती, होती है और महँगी होती है, याद रखना क्वार्ट्ज की जो क्लॉक होंगी वो थोड़ी महँगी होती है। ओके, अब ये क्वार्ट्ज एक्चुअली है क्या, केमिकली आप इसे कैसे डिफाइन करेंगे, सिलिकॉन ऑक्साइड कहेंगे, जर्मेनियम ऑक्साइड कहेंगे, या इन दोनों का मिक्सचर, या फिर सोडियम सिलिकेट, या सोडियम सिलिकेट कहेंगे। चलिए देखिए कितने बच्चे आंसर करेंगे भाई। चलिए चलिए शाबाश शाबाश, हम्म बिल्कुल सही आंसर। अरे ये क्या हुआ, नहीं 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 बेटा, इसका आंसर होगा सिलिकॉन डाइऑक्साइड, सिलिकॉन डाइऑक्साइड होगा इसका आंसर बच्चों। भाई सिलिका से ही तो क्वार्ट्ज बनता है, जर्मेनियम नहीं बेटा, जर्मेनियम नहीं होता है। आप लोग सी आंसर क्यों दे रहे हैं I don't know, यानी कि कंफ्यूजन हो गया, कंफ्यूजन हो गया बेटा। सिलिकॉन डाइऑक्साइड याद रखना, हाँ सिलिकॉन डाइऑक्साइड ये याद रखना, ये सिलिकॉन ऑक्साइड जो है, ठीक है, ये भी एक ऑक्साइड का फॉर्म होता है, ठीक है। और याद रखना क्वार्ट्ज जो है ना वो डायरेक्टली अर्थ से निकाला जाता है। क्वार्ट्ज की जो क्लॉक्स होती हैं, वॉच होती हैं, वो बैटरी ऑपरेटेड होती हैं, मैकेनिकल वॉच में जरूरत नहीं होती क्वार्ट्ज की। ओके ठीक है, चलिए आगे। The property of substance to absorb moisture from the air on exposure is called. अगर एयर को हम नमी वाले आ, मौसम में देखें तो एयर एब्जॉर्ब कर लेती है नमी को, मॉइस्चर को, तो एयर की इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं? एयर की इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं बच्चों? चलिए आंसर दीजिए, आंसर दीजिए बच्चों, आंसर दीजिए, एयर की इस प्रॉपर्टी को आप क्या कहते हैं? चलिए शाबाश, आंसर करेंगे डियर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये वही होता है उत्कर्ष, ये वही होता है बेटा, ये वही होता है डियर। वो प्रॉपर्टी जो जिसकी वजह से एयर नमी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, क्या कहलाती है? ऑस्मोसिस, डेलिक्वेंसिस, एफ्लोरेसेंस या डेसिकेशन, या डेसिकेशन। चलिए आंसर दीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, कुछ नया क्वेश्चन देखने को मिला है। चलिए बताइए। हम्म।
हाँ बताइए बच्चों क्या होता है इसका आंसर? देखो बेटा इसका आंसर यही होगा, ध्यान से सुनना, ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस नहीं, सॉरी मैं क्या बता रहा था और कहां पहुंच गया मैं, नहीं ऑस्मोसिस नहीं बेटा, इसका आंसर होगा डेलिक्वेसेंस। हाँ डेलिक्वेसेंस, डेलिक्वेसेंस जो होता है बच्चों ये होता है इसका सही आंसर। नहीं बेटा ऑस्मोसिस अलग है, ऑस्मोसिस का मतलब होता है छानना, किसी चीज को छानना with the help of semi permeable membrane, अर्ध पारगम्य झिल्ली की मदद से छानना, ठीक है, सॉलिड वेस्ट को बाहर रखना और सही चीज लिक्विड को अंदर ले जाना। ओके, ऑस्मोसिस सिर्फ लिक्विड के लिए होता है बच्चों। ओके, तो अब आप समझिए डेलिक्वेसेंस जो होता है इसी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं, इस ये जो प्रॉपर्टी है इसका मतलब ही यही है बच्चों, इसका मतलब ही यही है किसी सब्सटेंस का मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना ही यही ये कहलाता है बच्चों। ठीक है, ऑस्मोसिस मैंने आपको बता दिया क्या होता है, लिक्विड को साफ करने के लिए यूज करते हैं with the help of semi permeable membrane. Okay, एक होता है डेसिकेशन, डेसिकेशन, डेसिकेशन इसका ठीक उल्टा होता है, इसका ठीक उल्टा। डेसिकेशन का मतलब होता है मॉइस्चर को रिमूव करना, डेसिकेट करना। ओके, डेसिकेट करना। ओके, पुरानी बातें भूल जाओ अब, Utkarsh, Akash, don't discuss the past, think about the future. ठीक है, फ्यूचर में हो सकता है इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए कोई वेट कर रही हो, और उत्कर्ष स्पेशली तुमसे कह रहा हूं, ठीक है, I know you very well, I know you and okay, आप बिल्कुल परेशान ना हुआ करें इन बातों से। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी जिन्होंने करीब करीब बीस, बीस इम्तिहान लिखे हैं, बीस पच्चीस, तब जाके एक क्वालिफाई हुआ है। अब कुछ होते हैं जिनका पहला ही हो जाता है, नो डाउट, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये समय है, समय जो है हर एक के लिए एक पर्टिकुलर टाइम पे ही अच्छा चलता है, ठीक है। बाकी बुरा समय भी आता है, तो आपका तब बुरा समय तब अच्छा समय आने वाला है, इस उम्मीद में जीजिए, ये ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ओके ओके, ठीक है, चलिए अगला question, the average salinity of sea water, समुद्री जल जो होता है उसमें कितना खारापन होता है, सैलिनिटी खारापन कितना होता है बच्चों, चलिए बताइए, चलिए चलिए बच्चों बताइए। जो समुद्र का जल होता है, ओशंस वाटर होता है, वो होता है खारा। अब उसका खारापन कितना होता है उसे सैलिनिटी परसेंटेज कहते हैं। बताया जाता है कि भाई एक लीटर में इतने ग्राम आपका नमक है, साल्ट है, वन लीटर में इतने ग्राम आपका सॉल्ट होगा, नमक होगा। अब सवाल ये उठता है कितना होता है बच्चों, बताइए। हाँ आंसर दें बच्चों, चलो चलो शाबाश शाबाश, आंसर करो बेटा, आंसर करो फटाफट, आंसर करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए जल्दी से। एवरेज सैलिनिटी।
कोई नहीं, आप चैट बॉक्स में भी आंसर कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। लीजिए वैसे पोल आ गया है आप लोगों के सामने, आप पोल में भी आंसर कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं, आप दे सकते हैं आंसर कहीं भी। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चल रहा है, बी ऊपर आ गया है, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, three point five percent, three point five percent. इसका ये मतलब हुआ कि एक लीटर आपका जो सी वाटर होगा उसमें लगभग लगभग थर्टी फाइव ग्राम आपका सॉल्ट होता है, पैंतीस ग्राम आपका नमक होता है, नमक होता है बच्चों, याद रखना three point five percent, okay, three point five percent, okay clear, याद रखिएगा इसे, ऐसा कोई डेटा नहीं है, ये बहुत हैवी हेक्टिक यही है जनरली। हाँ, जो डेड सी है इजराइल में, इजराइल और जॉर्डन में जो डेड सी है उसकी सैलिनिटी थोड़ी ज्यादा है कॉमनली, ठीक है, वो फाइव परसेंट से आसपास पहुंच जाता है, उससे भी ऊपर पहुंचता है कहीं कहीं, ठीक है। चलिए, the group of metal F E iron, C O cobalt, N I nickel में बेस्ट कॉल्ड एज। अगर आपको कहा जाता है कि मेटल ग्रुप जिसमें फेरस भी है, आयरन भी है, कोबाल्ट भी है, निकल भी है, तो वो बेस्ट जो है किससे आपका रिप्रेजेंट होता है? Transition metal group, main group metal, alkali या रेयर अर्थ मेटल्स। चलिए आंसर दीजिए, आंसर देंगे बच्चों क्या होगा इसका, शाबाश, आंसर दीजिए बच्चों क्या होगा इसका, फटाफट आंसर कीजिए। चलिए शाबाश शाबाश, ए ए, चलिए बिल्कुल सही है। देखो बच्चों ट्रांजिशन मेटल यानी कि मेन ग्रुप मेटल जो होते हैं, सॉरी ट्रांजिशन मेटल जो होते हैं इन्हें ट्रांजिशन मेटल कहते हैं। A is the correct answer, A is the correct answer, clear? हाँ, ए आपका आंसर होगा। ये देखिए बच्चों, ये अगर आप देखें पीरियोडिक टेबल, तो ये जो व्हाइट वाले हैं ये और ये, इनको क्या कहते हैं? ये नॉन मेटल होते हैं, these are non metal, ठीक है। ये एल्कलाई मेटल होते हैं, ये वाले इस कलर के, ये वाली जो लाइन है ऊपर से नीचे तक इसे एल्कलाइन मेटल्स कहते हैं, ये एल्कलाई, ये एल्कलाइन मेटल होते हैं। ये सब ट्रांजिशन मेटल हैं, ये देखिए ये ये वाले, ये सब ट्रांजिशन मेटल हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो है ये रेयर अर्थ मेटल है, ग्रीन वाले, और उल्टा हो गया, ये वाला यहां आएगा और ये वाला यहां आएगा। ये सब क्या है बच्चों? लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स, ये सब रेयर अर्थ मेटल है, ठीक है। ये हेलोजन होते हैं, हेलोजन ये आपका नोबल गैसेस होती हैं, ये हेलोजन, ये नोबल गैस। और ये जो ग्रे वाले हैं इन्हें अदर मेटल्स कहते हैं, अदर यस मेटलॉइड्स भी कह देते हैं इन्हें, इन्हें मेटलॉइड्स कहते हैं, ठीक है। तो बटी हुई है पूरी पीरियोडिक टेबल, ठीक है।
आ, कोई बात नहीं, नहीं क्वेश्चन लगाओ डियर, क्वेश्चन लगाओ, ठीक है। क्वेश्चन जितने लगाओगे ना तब ये चीजें क्लियर होती चली जाएंगी, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट, ओके, हाँ, इथाइल मरसेप्टेन ये केमिकल होता है added to the otherwise odorless LPG cooking gas for imparting, imparting a detectable smell to the gas in a compound of। ठीक है, इथाइल मरसेप्टापेन जो है एलपीजी जो है वो एलपीजी में मिलाया जाता है। अब एलपीजी जो होती है वो ऑर्डरलेस होती है, इसमें कोई भी बदबू या खुशबू नहीं होती, ठीक है। इससे क्या होता है, एक डिटेक्टेबल स्मेल निकलती है। अब वो स्मेल हमें किस जैसी लगती है, कौन से कंपाउंड जैसी लगती है इथाइल मरसेप्टेन मिलाने पर, एलपीजी सिलेंडर में ये मिलाया जाता है। चलिए आंसर करेंगे बच्चों, आंसर करेंगे। हाँ बताइए बच्चों, किस एलिमेंट, किस कंपाउंड की आपको बदबू आएगी जिससे पता चल जाएगा कि गैस लीक हो रही है। इथाइल मरसेप्टेन मिलाते हैं जिससे एक पर्टिकुलर बदबू आती है, आपको बताना है कौन सी होगी। चलिए डियर पोल में आंसर कीजिए, डियर पोल में, पोल में आंसर कीजिए। Bromine, fluorine, chlorine, sulphur. Yes, तो याद रखिएगा बच्चों इसका सही आंसर क्या होगा, D. D is the correct answer. ज्यादातर बच्चों ने डी पर ही क्लिक किया है, वेरी गुड। सल्फर की बदबू आती है जिससे हमें पता चल जाता है कि भैया ये आपकी इसी टाइप की, मतलब कुछ लीक हो रहा है, गैस आपकी बाहर निकल रही है, ये पता चल जाता है, है ना, ये पता चल जाता है। Okay, next question, monazite is an ore of. चलिए बताइए, मोनाजाइट जो होता है बच्चों, मोनाजाइट वो किसका अयस्क है, वो किसका अयस्क है? बिल्कुल सही आंसर दे दिया बच्चों। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाइए, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाइए डियर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाइए। Monazite is an ore of, किसका अयस्क है? ओर का मतलब होता है अयस्क। सॉरी आज पीपीटी हिंदी में नहीं बन पाई, थोड़ा जल्दी थी मुझे, ओके, बट मैं आपको फिर भी हिंदी इंग्लिश दोनों में समझाता चलता हूं, कोई ऐसी वो नहीं है। चलिए पोल में आंसर कीजिए बच्चों इसका। मोनाजाइट किसका ओर है? टाइटेनियम, जिरकोनियम, आयरन या थोरियम, या फिर, ठीक है, ठीक है। आज के सारे क्वेश्चन टू दो बार रेलवे में या दो से ज्यादा बार उसमें ही पूछे गए हैं। चलिए चलिए, शाबाश शाबाश, बताइए बताइए बताइए। चलिए चलिए, क्या होगा इसका आंसर? आंसर आ रहे हैं भाई बी पे। अच्छा ये कहीं पे मुझे लग रहा है फंस रहा है आंसर बच्चों के साथ। अच्छा ऐसा भी पॉसिबल था, बी और डी, बी और डी में लग रहा है डाउट। ओके समझ लीजिए बच्चों, इसका सही आंसर होगा थोरियम। क्या आंसर होगा इसका सही? Thorium is the correct answer. ये थोरियम का होता है बच्चों आपका, क्या होता है बच्चों? मोनाजाइट एक एलॉय होता है थोरियम का, ठीक है।
हाँ ठीक है, हाँ इसे फ्रॉस्फेट मटेरियल भी कहते हैं बच्चों, मोनाजाइट को फ्रॉस्फेट, फ्रॉस्फेट, इसे फ्रॉस्फेट मटेरियल भी कहा, कहते हैं, याद रखना, फ्रॉस्फेट मटेरियल, ठीक है। और ये एक रेयर अर्थ मेटल है, रेयर अर्थ मेटल। अब लेंथेनाइड है या एक्टिनाइड है ये आपको बताना है बच्चों, ठीक है, ये आपको आज पता करना है खुद से, ठीक है। सर RRB JE बैच में प्रोडक्शन की लाइव क्लास कब से होंगे? जतिन, आरआरबी में प्रोडक्शन की क्लासेस कुछ तो डल गई हैं, आई थिंक मेटल कटिंग का जो मेन पोर्शन है सबसे बड़ा वो तो डल ही गया है, और बाकी भी डल गई हो जानी चाहिए मेरे ख्याल से। आरआरबी का तो सारा टेक्निकल लगभग होने ही वाला होगा, ठीक है। चलिए मैं देखता हूँ, मुझे आइडिया नहीं है एक्चुअली, ठीक है। जो भी टॉपिक रहा होगा डेफिनेटली लाइव आकर पढ़ाऊंगा। चलिए आज इतना ही, नेक्स्ट सेशन में मिलूंगा आपके साथ कुछ और क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you very much and all the very best. पढ़ते रहो ध्यान से, रुकना नहीं है। देखो एकदम फॉर्म आएगा और हो सकता है इलेक्शन की हड़बड़ी में जल्दी भी करा दें एग्जाम, ठीक है। तो तैयार रहिए अभी sir. Okay, thank you very much.